ज्ञान वाणी। मूर्ति बेचने वाले गरीब कलाकार के लिए किसी ने क्या खूब लिखा है, गरीबों के बच्चे भी खाना खा सके त्योहारों में, इसलिए भगवान खुद बिक जाते हैं बाजारों में। और एक मिट्टी की मूर्तियाँ बनाने वाला कुम्हार ईश्वर से कहता है कि हे प्रभु, तू भी एक कलाकार है और मैं भी एक कलाकार हूँ। तूने मुझ जैसे असंख्य पुतले बनाकर इस धरती पर भेजे हैं और मैंने तेरे असंख्य पुतले बनाकर इस धरती पर बेचे हैं। पर ईश्वर जी, उस समय बड़ी शर्म आती है जब तेरे बनाए हुए पुतले आपस में लड़ते हैं और मेरे बनाए हुए पुतलों के सामने लोग शीश झुकाते हैं। और जीभ की बात करें तो जीभ में एक भी हड्डी नहीं होती, फिर भी यह जीभ इंसान की सारी हड्डियाँ तोड़वाने की ताकत रखती है। और भीष्म पितामह के जीवन का सिर्फ एक ही पाप था कि उन्होंने समय पर क्रोध नहीं किया, और जटायु जी के जीवन का एक ही पुण्य था, उसने समय पर क्रोध किया। परिणाम स्वरूप फल ये निकला कि एक को बाणों की सैया मिली और एक को प्रभु श्री राम की गोद। अतः क्रोध भी तब पुण्य बन जाता है जब वह धर्म और मर्यादा के लिए किया जाए, और सहनशीलता भी तब पाप बन जाती है जब वह धर्म और मर्यादा को बचा ना पाए। और रावण जब सैया पर पड़ा था तो उसने श्री राम से एक बहुत ही अच्छी बात कही थी कि मैं तुमसे हर मामले में बड़ा हूँ, उम्र में, बुद्धि में, बल में, मेरा कुटुंब भी तुमसे बड़ा है, मेरी लंका सोने की है, धन दौलत में भी मेरा राज्य तुमसे बड़ा है, पर इन सब के बाद भी मैं हार गया क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ था और मेरा भाई मेरे खिलाफ था। इसीलिए दोस्तों, अंदरूनी ताकत हमें बनाकर रखनी चाहिए। किसी ने कहा है कि किसी भी पेड़ के कटने का किस्सा ना होता अगर कुल्हाड़ी के पीछे लकड़ी का हिस्सा ना होता। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा शब्द है जिसे खुशी में पढ़ो तो दुख होता है और दुख में पढ़ो तो खुशी मिलती है? इसका उत्तर मैं आपको भी बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, हाथ जोड़कर गुजारिश, रोजाना की तरह चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारी अगली वीडियो देखने के लिए और इस चैनल से जुड़ने के लिए। दोस्तों, इस वो शब्द है ये वक्त भी गुजर जाएगा या ये वक्त गुजर जाएगा, ये वो शब्द है यानी कि जिसको खुशी में पढ़ेंगे तो दुख मिलता है और दुख में पढ़ेंगे तो खुशी मिलती है। दोस्तों, मैं जल्दी।